तो आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल बट बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, आज मैं बनाने वाली हूँ मलाई कोफ्ता, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप पनीर ले लिया था। तो पनीर आप घर पे भी निकाल सकते हो, मैंने घर वाला ही पनीर यूज़ किया है। और अगर आप बाहर का यूज़ करते हो तो उसको अच्छे से ग्रेट करके यूज़ कर सकते हो। तो इसमें डाला है पनीर, फिर डाला है एक बॉईल किया हुआ आलू, स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और एक चम्मच मैदा और थोड़ा सा ग्रीन चिली। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो green chilli, red chilli skip कर सकते हो आप। और इसमें मैदा इसलिए डाला है ताकि ये अच्छे से बाइंड हो जाए। इसे हम गोल गोल छोटे छोटे आकार में कोफ्ता के रूप में बनाएँगे, तो इस वजह से मैंने मैदा यूज़ किया था। अगर मैदा नहीं हो या फिर आप नहीं यूज़ करना चाहते हो तो उसके बिहाफ में आप बेसन एक चम्मच इसमें यूज़ कर सकते हो। दोनों ही बाइंडिंग एजेंट का काम करेगा और इससे क्या होगे, जो आप पकौड़े गोल गोल बनाओगे तो आसानी से बाइंड हो जाएँगे और जब इसे फ्राई करोगे तो ये बिल्कुल भी नहीं बिखरेंगे और ना ही टूटेंगे। तो आप ध्यान रखना, बेसन नहीं तो मैदा एक चम्मच, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो टू टेबल स्पून यूज़ कर सकते हो। तो इसी तरीके से मैंने सारे जो कोफ्ते हैं उसको अच्छे से गोल गोल करके बाइंड कर लिया था और फिर मैं इसमें ऊपर से ना डस्टिंग करूँगी, एक चम्मच मैदा से डस्टिंग करेंगे ताकि ये जब फ्राई हो तो अच्छे से आ, आ, फ्राई हो जाए और ये बिखरे ना। तो इस वजह से हल्का सा मैदा या फिर आप बेसन ले सकते हो, ऊपर से ऐसे लगा के डस्ट कर सकते हो। और फिर ऑयल को अच्छे से गर्म करके फ्राई करना है। उससे पहले ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाला है, एक कटे हुए प्याज, एक कटे हुए टमाटर, आठ दस लहसुन की कलियाँ, लाल मिर्च और आठ दस का काजू के टुकड़े डाल के इसको हम भून के फिर जब ठंडा हो जाएगा तो इसका हम प्यूरी बना लेंगे। अब मैं कोफ्ते को भी ऑयल में फ्राई कर लूँगी। तो मैंने पहले ग्रेवी के लिए उसको ठंडा होने दे दिया। जैसे ही वो ठंडा हो जाएगा तो उसका फाइन प्यूरी बना लूँगी और उससे ग्रेवी तैयार करेंगे। और फिर बाद में कढ़ाई में तेल डाल दिया है और इसको हम अच्छे से दोनों साइड से सेलो फ्राई करेंगे और फ्लेम का ध्यान रखना, नहीं तो ये ज़्यादा लाल हो सकता है। और इस तरीके से आप देख सकते हो कि कोफ्ता बिल्कुल भी नहीं टूटेगा, बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा, ये बिल्कुल परफेक्ट हुआ था। और दोनों साइड से हम इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे और फिर जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे।
अब मैं इसी कढ़ाई में ग्रेवी भी तैयार कर लूँगी। सारा कोफ्ता मैंने एक एक करके फ्राई कर लिया था और हल्का सा ऑयल बच गया था तो मैं ऊपर से बिल्कुल भी ऑयल ऐड नहीं करूँगी और इसी में ग्रेवी तैयार करूँगी। तो ग्रेवी करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा दिया है तेज पत्ता और जो मैंने फ़ाइन प्यूरी बनाया था उसको इसमें हम डाल देंगे और उसको अच्छे से कुक करेंगे। तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड किया था, जो भी ग्रेवी बची थी वो सारा मिक्स करने के लिए। और फिर इसमें हम मसालों में जो है वो सबसे पहले जो ऐड करेंगे वो है सॉल्ट। तो आप ध्यान रखें सॉल्ट स्वाद के लिए ही डालें, क्योंकि कोफ्ता में भी थोड़ा नमक है और फिर ग्रेवी में भी, तो ध्यान से रखना है। और इसी तरह थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, एकदम थोड़ा सा, और डालकर इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसे कुक करना है। आप देखोगे धीरे धीरे ग्रेवी की कलर ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी, कुक करते करते काफ़ी अच्छा हो जाता है। अब मैं इसको और अच्छे से कुक करूँगी। जब ऑयल पूरा ग्रेवी से अलग हो जाएगा तो वो आपको दिखने लगेगा, तो समझ जाना कि आपकी ग्रेवी कुक हो चुकी है। अब मैं इसमें थोड़ा सा मीठापन के लिए हल्का सा हनी ऐड करूँगी, क्योंकि जो मलाई कोफ्ता होता है वो थोड़ा स्वीटनेस भी होता है उसमें, तो इसलिए मैंने हनी यूज़ किया है। अगर हनी ना हो तो आप थोड़ा सा शक्कर यूज़ कर सकते हो। अब इसमें ऐड करेंगे फ्रेश मलाई। तो मैंने घर का ही मलाई बना हुआ यूज़ किया था, आ, आप बाहर का भी कर सकते हो। तो एक चम्मच मलाई करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऊपर से मैंने फ्रेश कस्तूरी मेथी होता है उसको अच्छे से रब करके इसमें फ्लेवर के लिए यूज़ किया था। और मेरी जो कढ़ी है, जो मलाई कोफ्ता की कढ़ी है, बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें थोड़ा सा डाल के आ, अब मैं इसमें जो भी कोफ्ता बनाया है वो एक एक करके इसमें डालूँगी और फ्लेम को कर देंगे ऑफ। इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ये टूट जाएगी। और ये मेरा मलाई कोफ्ता बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप इसे गर्मा-गर्म पराठा रोटी के साथ सर्व करें, काफ़ी टेस्टी बनती है। Thank you.